नमस्कार मैं हूँ मनी शवस्थी और लेकर आया हूँ आपका अपना पसंदीदा कारिक्रम आपका अपना लोगप्रीय शो एंपी का रिपोट कार्ड मिशन दोहजार चौबीज की तैयारी का आगाज हो चुका है देश में तमाम सियासी पार्टियां मिशन दोहजार चौबी लोगतंत्र का महापर्व देश को मिलेगा प्रधानमंत्री आम चुनाओं के जरिये पांसद तैन्तालिस संसदों को जनता चुनकर नई संसद भेजेगी और यही वज़े है तमाम पार्टियों की धड़कने अब धीरे धीरे तेज होने लगी हैं क्योंकि काम के दावे खू अंताब अपनी संसदों की काम का बना रही है आखरी रिपोर्ट कार्ट इंडियन यूज भी सभी संसदों की परक के लिए दो आधार बनाए हैं पहला है संसद में संसद का प्रदर्चन, मसलन, संसद में उपस्थिती, प्रश्णों की संख्या, संसद निदी का उप्योग और सांसत के तौर पर आपका विशेश योगदान क्या रहा है और हमारा दूसरा आधार है जी हम ग्राउंड जीरो और टेलेफोनिक सर्वे इन दोनों पैमानों पर सांसत का स्कोर उसके रिपोर्ट कार्ड का नतीजा बताएगा जी हां इंडिया न्यूज आपके सांसतों का ह इसाब किताब दिखाने के लिए लेकर आया है देश का सबसे बड़ा शो एंपी का रिपोर्ट कार्ड आज इस कड़ी में हम आपको दिखाएंगे चातिस गड़ के कांकेर लोकसभाद से पीजेपी सांसन मोहन मंडावी का रिपोर्ट कार्ड 1967 में हुए परिसीबन में कांकेर लोकसभाद शित वजूद में आया उससे पहले ये दुर्ग और बस्तर का हिस्सा हुआ करता था पहले जहां इस सीट पर कॉंग्रेस का बोलबाला होता था याने कि दबदबा और कबजा था लेकिन अब पूरी तरह से बीजेपी की पकड मजबूत है अभी तक हुए 14 चुनावों में यहां कॉंग्रेस को च्छा बार जीत मिली और च्छा बार बीजेपी की जीत हुई इस सीट पर हुई है क्या दो हजार चौबीस आम चुराव में मोहन मंदावी को फिर से मौका मिलेगा संसद में इनका प्रदर्शन कैसा दिख रहा है ग्राउंड जीरो यानि कांकेर की जनता अपने संसद के काम से खुश है या नहीं दस नंबर में संसद मोहन मंदावी को कितने नंबर मिल रहे हैं यह तमाम जानकारी आपको बताएंगे लेकिन उतसे पहले देखते हैं MP का रेपोट कार्ड के प्रोड्यूसर G Texas देश की सबसे नकसल प्रभावीत्य शीट है आजाधी के बाद कांकेर लोगसभा सीट कॉंगिस का कड़ रही है लेकिन 1990 में कमल खिलने के बाद यहां दुसरी पार्टियों को मौका ही नहीं मिला वर्तमान में यहां से बीजेपी के मोहन मंडावी सांसद है 1967 में हुए परिसीमर में कांकेर लोगसभा शत्र वजूद में आया उससे पहले हुए तीन चुनाबों में यह दुर्ग और बस्तर का हिस्सा हुआ करता था अभी तक वे 14 चुनाबों में यहां कॉंग्रिस का 6 बार कबजा रहा है वहीं बीजेपी का भी 6 बार और एक एक बार जनता पार्टी और जन संक का रहा है देखते हैं कांकेर लोगसभा सीट का इतिहास 1998 से लेकर 2014 तक क्याम चुनाब में यहां से बीजेपी से सोहन पोटाई सांसद बने इसके बाद 2014 क्याम चुनाब में बीजेपी से ही विक्रम देव उसिंडी यहां से सांसद बने इसके बाद 2019 क्याम चुनाब में बीजेपी से मोहन मंडावी यहां से सांसद है कांकेर में विकास की रफ्तार बहुत ही सुस्त है नकसल प्रभावित्य श्यत्र होनी की वज़ा से यहां विकास गयव, देश और आजी की विकास की तुन्ना में यहां का विकास नहीं तिकता है, भोर नकसल कई विधान सभा में तो सालों सी विकास पहुचा ही ने, यहां कुल आठ विधान सभा सीटे हैं, सिहावा, संध्री वालोद, दोंडी लुहरा, कुंडेर डेही, अंता गढ़, भानु प्रतापुर, कांकेर और केशका, कांकेर लुकसभा सीट में खरीब 16 लाख मतदाता हैं, कांकेर लुकसभा में आदिवासी वोटर्स की तादाद सबसे ज़्यादा है, कुल वोटर्स में आधे वोटर्स तो आदिवासी ही है, दूसरी जातियों के मतदाता भी काफी निरनायक हैं, देखते हैं यहाँ पर वोटर्स की क्या हैं समीकरण, शहरी वोटर्स 11 फिसिदी, ग्रामिन 89 फिसिदी, स्थी 6 फिसिदी और स्थी वोटर्स हैं 49 फिसिदी, वैसे कुछ सालों से कांकेर लुकसभ लेकिन कुछ सालों से यहां की तस्वीर बदल रही है, यहां की जनता कई समस्याओं का सामना सालों से कर रही है, मसला नकसल समस्या, इस्थानी बेरोजगारी, पानी का संकट, ग्रामिन पिछड़ापन, लोकल सड़के बेहाल, शिक्षा स्वास्ती पूरी तरह से लचर, कन पिछड़ापन दिखता है, उग्रवाद और महिला सुरक्षा बड़े मुत्ते हैं, दोहजार चौविस का आम चुनाव कांकेर लोक सभा के लिए बहुत ही खास है, चुनाव से पहले कांकेर की जनता सांसद मोहन मंडावी के गाम की परक्ष जरूर कर रही होकी, इंडिया नियूज भी सांसद की परक के लिए दो आधार बनाए हैं, पहला है सांसद में सांसद का प्रदर्शन और दूसरा आधार है हमारा ग्राउंड और टेलीफोनिक सर्वे, इन दोनों पैमानों पर सांसद का स्कूर उसकी रिपोर्ट कार्ट का नतीजा बताएगा, तो देखत सांसद मोहन मंडावी के रिपोर्ट कार्ट में क्या है पास या फेल? है यहां के मुद्दे कैसी है लोकसबासी यहां की जनता कई पैमानों पर सांसद मोहन मंदावी का रेपोर्ट कार्ड बनाने में जुठी है और साथ ही इंडिया न्यूज भी सांसद की परक के लिए दो आधार बनाए हैं पहला है संसद में प्रदर्शन और दूसरा आधार है हमारा ग्राउन और टेलीफोनिक सर्वे लेकिन पहले देखते हैं संसद मोहन मंदावी का संसद में प्रदर्शन कैसा रहा है संसद में किये गए काम और उनके विशेश यूगदान के आधार पर दस में से कितने नंबर मिल रहे हैं आपके टीवी स्क्रीन पर संसद में अगर उपस्थिती की बात करें तो संसद मोहन मंदावी सौफी सदी उपस्थित रहे हैं 100 परसेंट जो की बहुत ही शांदार प्रदर्शन है सदन में कांकेर और देशित में संसद मोहन मंदावी का सदन में जितने उन्होंने प्रश्ण पूछें आखिर कितने पूछें 2019 के बाद संसद में मोहन मंदावी ने मात्र 48 फीसदी सवाल ही पूछें जो बहुत ही कम है मतलब सदन में उपस्थिती बहतर रहने के बावजूद प्रश्ण पूछने में संसद की दिल्चस्वी कम ही दिखाई दे रही है यानि कि सुस्त वहीं संसद निदी की अगर बात करें जो हर साल एक संसद को अपने छेत्र में विकास कारियों के जियां विकास कारिय डिवलप्मेंटल वर्क के लिए पांच करोड़ रुपए दिये जाते हैं पांच करोड़ संसद मोहनमंडावी तेरांबे पीसदी संसद निदी का उपयोग कर चुके हैं 93 परसेंट पिछले पांच साल में कांखेर में किये गए विशेश काम और देशित में उनका विशेश योगदान काफी कम दिख रहा है मात्र 20 पीसदी उनका विशेश योगद संख्या सांसद निदी खर्च और विशेश योगदान के आधार पर कांखेर के सांसद मोहनमंडावी को दस में से मिल रहे हैं पूरे 6.6 नंबर 10 में से 6.6 नंबर तो आपने देखा कांखेर के सांसद मोहनमंडावी को संसद में प्रदर्शन के आधार पर 10 में से 6.6 नंबर मिले हैं थोड़ी देर में हम आपको दिखाएंगे जब इंडिया न्यूज ग्राउंड जीरो यानि कांखेर लोगसबद सीट की जनता के मन की बात जानने पहुं कांखेर की जनता के दिल की आवाज आपको सुनाते हैं और अगर आगामी चुनाओं में फिर से उनको टिकट मिलता है तो आप क्या उनको जीताना चाहेंगे जीताएंगे ना महुत तो काम में है लगन सर है समाच सबसे मिलता है और काम भी देता है जब से संसद महाण मंदावी जी निरवाचित होए रहे वह मैं उनके बताना चाहूँ के बारे में कि ऐसा कोई उनका कारे मिरे को समझ में रहा है कि वह खिस अपने share में घुम रहे हैं ना कि सीव को मीछ पा रहे हैं या आदर हिए नहीं हमक् agreeing कितले क्या की हालो क्या आप गई व से व्लिए ह सामने प्रतक्र प्रसक्ष दिख ऍए अब उसे जाद हम क्या बोल सकते हैं उनकी कारे प्रणाल जीजी से आप खूज है भासबा तो नरेंद मुदी और अमिश्वा के चहरे से चुनाव लड़ती है उनके पास तो विक्तिकत विक्तिकत चहरा भी नहीं है और कोई उनके पास कोई मुद्दे और वो मुद्दे भी कि कुछ मुद्दे ऐसे थे कि बहुत वहीं महेंगाई की मार अपकी बार मोधी सरकार रोजगार 15 लात बहुत सारी ऐसे योजनाय थी जिसको हम टीवी में एक्सर हम देखते थे अभी फिलहाल तो देखा जा रहा है संतुष्टी की बात तो नहीं है में कारण है नसा देखो सांसाइड बन गहें हैं कई विधायक बन गई लेकिन नसर के खिलाप कोई नहीं उठा रहा है जब तक नसर नहीं बंढहा होगा तब तक लिए आगा उनली का कश कॉंझा सथी motherfτो और और पर यहां क्वापकर सचिन संतुष्ट्ष्ट् notice शेतर की जनता एने कांके लोगसबा सीट की जनता की अगर बात करें तो उनमें गम ज्यादा और सांसत के प्रती खुशी कम दिखाई दी तो जैसा आपने देखा संसत में किये गए काम पर मोहन मंडावी को 10 में से 6.6 नंबर मिले हैं लेकिन क्या सिर्फ इसी नंबर पर वो पास माने जाएंगे ऐसा बिलकुल भी नहीं है जनता के रिपोर्ट कार्ड पर ही हार और जीत का फैसला होगा इंडिया नियूस के सर्वे में कुछ सवाल पूछे गए हैं जी हां कुछ सवाल जो की सर्वे में पूछे गए और उन सवालों का जवाब क्या निकल कर सामने आया है जो की कांके लोग सबाग सीट की जनता ने खुले दिल से दिया है ग्राउंड जीरो पर हजारों लोगों से बात करने के बाद देखिए जनता का फैसला क्या निकल कर सामने आया है आपके टीवी स्क्रीन पर पहला सवाल क्या है अपने सांसत के कामकाज से खुश है हां कहने वाली जनता महस 25 पीस दी नहीं कहने वाली 65 प्रतिशत पता नहीं 10 प्रतिशत दूसरा सवाल क्या आप अपने सांसत को दुबारा चुनना चाहेंगे हां कहने वाली जनता 35 प्रतिशत नहीं कहने वाली 57 पीस दी और पता नहीं 8 प्रतिशत तीसरा सवाल अगर उमिद्वार बदल दिया जाए तो उसी पार्टी को आप वोट करेंगे हां कहने वाली जनता है 55 प्रतिशत नहीं कहने वाली 30 प्रतिशत और पता नहीं 15 प्रतिशत चौथा सवाल दो हजार चौबीस लोगसबज चुनाओं में आप किस आधार पर वोट करेंगे यह बटन दबाएंगे आधार और यानिकि ए मोदी फैक्टर 51 प्रतिशत जनता कहती है वी सांसत फैक्टर 11 प्रतिशत सी पार्टी फैक्टर 30 प्रतिशत और डी पता नहीं 8 प्रतिशत पांच् और आखरी सवाल दो हजार चौबीस चुनाओं में क्या आप मोदी फैक्टर को देखते हैं कि वो सबसे बड़ा फैक्टर होगा हां कहने वाली जनता है 70 प्रतिशत नहीं कहने वाली 18 प्रतिशत और पता नहीं 12 प्रतिशत पांच सवालों का जवाद कांखेर लोगसबज की नजर आई अधिकतर जनता अपने सांसत के काम से खुश नहीं है ज्यादातर लोगों का कहना है कि मोदी फैक्टर की वज़े से यहां पर वोटिंग होती यहने लोग बाहर निकलते हैं नकसल प्रभावित इलाका है लोग बाहर निकलते हैं और बटन दबाते हैं और उसका फैक्टर होता है प्रदानमंत्री नरेंद्र मुद्र मोहन मंडावीक छेतर में काम नहीं करते हैं और यहीं वज़े है कि कांखेर की जनता यहां से उमीद्वार बदलना चाहती है कांखेर लोकसवा की जनता वर्तमान सांसत से भले ही खुश ना हो लेकिन बीजेपी और मु जनता ने शांसत मौहन मंडावीक को दस में से दिये हैं मात्र 3,3 नंबर जो बहुत ही कम है इसका मतलब है कि जनता यहां जनता अपने सांसत मौहन मंडावीके प्रति नाराज ज्यादत आई ये वक्त आ गया है ये जानने का कि आखिर कांकेर लोगसबा सीट की जनता ने मोहन मंडावी के रिपोर्ट कार्ड में लिखा क्या है पास या फेल संसद में किये गए काम जैसे सदन में उपस्तिती प्रश्णों की संख्या संसद निदी का उप्योग और विशेश योग पर मिलें वहीं कांकेर लोगसबा की जनता उनसे जो सवाल पूछे गए इस आधार पर दस में से मात्र तीन दशमलों और अगर दोनों कावों को भिला दिया जाए तो संसद मोहन मंडावी जनता की उमीदों पर खरे नहीं उतर पाए जिहां कांकेर जनता कांकेर की रिपोर्ट कार्ड में लिख दिया है फेल कांकेर लोगसबा सीट की जनता ने अपने सांसत के कांकाज को लेकर उनके रिपोर्ट कार्ड में लिख दिया है फेल कांकेर लोगसबा सीट में हजारों लोगों से बात करने पर ये आंकड़ा इंडिया निउस आपके लिए याने अपने दश्कों तक के लिए लेकर आया महला पुरुष किसान मजदूर स्टूडेंट कारोबारी से लेकर हर धर्म और जाती के लोगों से बात करने के बाद ये दिल्चस्पां करा निकल कर सामने आया जिसे हमने आपको बताया समझाया और सुनाया दिखाया भी अपने वादों पर सटीक नहीं उतर पाए सांसद मोहन मंडावी तभी कांकेर की जनता के रिपोर्ट कार्ड में वो फेल हो गए मोहन मंडावी फेल हो गए हैं तो आप देख रहे थे आपका अपना पसंदीदा कारिक्रम आपका अपना लोग प्रिय शो एंपी का रिपोर्ट कार्ड जिसमें कांकेर के सांसद मोहन मंडावी फेल हो गए हैं लेकिन चुराओ के वक्त वोटिंग पैटर्न कब बदल जाए कोई नहीं जानता दोहजार चौबीस में किस आधार पर कांकेर की जनता वोट करेगी कहना इस वक्त बड़ा मुश्किल है एंपी के रिपोर्ट कार्ड में आज के लिए बस इतना ही अगली बार फिर मिलेंगे एक और मानेनी ये सांसद मोहदय के रिपोर्ट कार्ड के साथ तब तक के लिए एंपी का रिपोर्ट कार्ड की टीम के साथ साथ आपके अपने मनीश अवस्थी को दीजिए इजाजत न झाल झाल